वाहि गुरु जी का खालसा ते वाहि गुरु जी की फते जब जी साब दी अजनोवी पोड़ी दी व्याख्या करन जा रहे हैं ते एदी शुरुआत हुन दी है सुनिये इश्चर बर्मा इंद सुनिये दे विशे उते जब जी साब विच गुरुनानक साब ने चार पोड़ियां उचारन की तियाने ते एजड़ी सुनिये दी दूसरी पोड़ी है एस तो पहला अठवी पोड़ी दी असी व्याख्या कर चुके हैं ते आनोवी पोड़ी दी व्याख्या करन जा रहे हैं इस्तोबाद दस्वी और ग्यार्वी पौड़ी वी इससे विशेदे उपर है जो की है सुनियें। सुनन दी इतनी पारी महांता है के बार बार साहिब गुरुनानक देवजी महराज नो सुनन दी महांता दसनी पई है। सुनन नाल की हो जानदा है। शबत दा जद कन्ना दे राहीं अंदर प्रवेश हुन्दा है तां अंतर आत्मे चे जागरती पैदा हुन्दी है। बार बार गुरुदेव जी इस दा जिगर करदेने। सुननना इतनी गलते स्पष्ट है के पाप नश्ट हो जान्देने। ते पापा तो मुराद ए है के मनुख दुजे इंसान नूं चोट नहीं पहुंचान्दा। पाप की है जिस विचारतों दुजे नू चोट पहुंचे। दुजे दा अहित्त होवे, दुजे दा दिल दुखे, जिस करदर तों दुजे दा नुकसान होवे, जिस करम तो जिस विचार तो जिस लेखनी तो जिस किरदार तो दुझे नू चोट पहुंचे ओ पाप है ते जद दुझे नू चोट पहुंच दी है ता पलट के चोट वापिस आंदी है ते जद ओ पलट के आंदी है ते फिर ओ दुखी होएगा यानि पापी दुखी होएगा जिसने पाप किता आगा पापी तो मुराद दुझे नू चोट पहुंचान वाला पापी तो मुराद दुझे नू दुखत किता दुखी करन वाला ते दुझे नू दुखत जो कर रहा है खुद सुखी नहीं रह सकता दुख पलटके वापस आएगा और अनन्त गुणा होके वापस आएगा ते जगत गुर बाब्बा जी केंदे ने जो शब्द नू सुन्दा है ओधे अंद्रों पाप नास हो जान्दे ने दुज्ये नू चोट पहुँचान दी बिर्ती खतम हो जान्दी है जैसे पाप खतम हुंदा है वैसे दुख मिट जान्दा है क्यूंकि किसे नू दुख पहुँचाया नी ते पलटके दुख वापस भी नी आया दुखांदा नास हो गया पाप पांदा नास हो गया इस वास्ते अठ पहर परसंता बनी रहन दिये विगास बनिया रहन दा है नानक पगता सदा विगास सुनिये दूख पाप का नास सुनिये दी इस दूसरी पौड़ी विच जो अवस्ता मनुख दी सुनन नाल बंदी है सत्गुर देव जी महराज इस टांगनार फुर्मान कारदेने सुनिये इशर बर्मा इंद इस देश विच सब तो प्राचीन उगादार्शनिक फिलोसफर ब्रमा होया है जो बहुत गहरे तालविच सोचदा सी उसने बहुत तरादिया खोज़ा किती है कोई ऐसा विशा सी ही नहीं जी देते उनने खोज़नी किती संगीत कला रंग स्वाद चांदतारे जोतिश ते एथे गुर्णानक देवजी कहिंदे ने जो नाम नू सुन्दा है उननू गहरी द्रिष्टी मिल जान्दी है उननू ब्रह्मे वर्गी पदवी मिल जान्दी है क्योंकि ब्रह्मे दी भी बहुत गहरी द्रिष्टी सी ओ ब्रह्मे दी तरहां आलम हो जान्दा है ओ मूर नहीं रहेगा, मूरक नहीं होएगा, अंजान नहीं होएगा, नाम जपन वाला महां से आना होएगा, एगल वकरी है, कि जिसने विकारा दा तयाक किता है, नाम रासवी चलीन है, नू मूड केंदेने कुछ लोग, कई लोग जड़े हुनो तारमक भी हो जांदेने उनन उन्वी लोग केंन लाग पी इंदने की ये पागल है रा ब़नाई दरू है न को जू अच्छ काम ही नुख जान शीझा जे राश लूग जगत दरस नहीं है कि एक लसी पी रहा है ते एक मखण खा रहा है जिमें पगत कबीर जी ने क्या है कि पगत हर लोग जेडे ने ओ ते हमेशा मखण खांदे ने ते छाच जड़िये ओ संसार दे हाथ विच उंदी है मखण तातवस्तु है तातवस्तु दी प्राप्ति उन्दी है पगतानू ओधे कोल बड़ी गहरी द्रिष्टी है शुनिये इशर बर्मा इंद सुन्दे ही बंदा शब्दनों सुन्दे ही बंदा अवदूत बिर्ती बंदा मालको जन्दा है सिवधी दी तरह उधी बिर्ती बंदी है विश्णू दी तरह उधी दया बिर्ती बंदी है शंकर दी तरह त्यागी बिर्ती बंदी है ए पदवियां सुन के मिल दियाने परमा सुखांदा सारे रसांदा अनंद मानन वाला जितने रासनाल पगत पोजन चाखदा है उतने रासनाल एक संसारी पोजन नहीं चाख सागदा संसार नो देखके जो एक पगत रस मानदा है ओ एक संसारी रस नहीं मान सागदा गीत संगीत नो सुनके जो विसमाद दुनिया ते जड़ा पगत बंदा हो दे कोल एश्वर्जी एश्वर्ज होंदा है, विश्राम होंदा है, पगत कोल आराम होंदा है, सुक होंदा है, जैसा इंदर कोल है, इंदर स्वरगदा राजा है, पाव अपने महाल विच जीवन जीवना, अपनी इंदरियानु काबू करके जीव इंदर वर्गी पद्वी सत्गुर देव जी महराज कहने ने परमातमा दा शबत सुनन दे नाल प्राप्त हो जान दी है। ओ भी उच्चे हो जान देने ते सिफ्टो सला कार करके उच्ची पद भी हासल कार लाइं देने। इस तो पहले जुगती दा प्राप्त होना बड़ा उखा है। जेडा बंदा परमातमा दा नाम नहीं सुन्दा या जापदा उन्नू ए जुगती प्राप्त नहीं हो साकती के संसार तो उता कि में उठना है ते परमातमा नल जोड कि में जोडना है। जी मैं पानी पित्ते बिना प्यास नहीं मिट दी ए असंबव है पोजन चाक के पोख लेंदी है। जी में अख्छा खोल के प्राप्त नहीं प्राप्त कर लागा ए वी गल असंबव है। जी में अख्छा खोल के प्रकाश हुंदा है। उबहु जोग दियां जुगतियां प्राप्त करन लेई प्रभु दा नाम पहलना सुनना पहेगा। रसननल उचारन करके उस दे नाम नों सुनना पहेगा। सुन्द्यां ही सुन्द्यां जुगती प्राप्थ हो जन्दी है, सुनन परमात्मा दा नाम सुनना ही परमात्मा दे रस्ते पर चलना है, प्रभु दे मारगते चलना है, और जो चलना है पहुंच जनना है, ते क्योंकि प्रभु दे मारगते सुर्त ने ही चलना है, सुर्त त् त्यानना सुन्धा है जे अपना सुनन विच त्यान IU नहीं ते फिर साधी सुर्त नहीं चल दी ते फिर सुनना बेकार हो जान्दा है ते अग्गे केंद ने सुनिये जोग जुगत तन पेद जेड़ा बन्दा पर मातमा दा ना सुनदा है ओदे जड़े तांदे पे दादावियोंनू पता लग जानदा है पोजन केड़ा पाच साकदा है किनना कू पाच साकदा है पाच के किमे रस बाणदा है और रस शरीर दे केड़े केड़े आंगनू किस टांगनाल पहुंचदा है शरीर दे वेचे विकारा दा जनम किस टंग नाल हुन्दा है केड़े केड़े पोजन तो हुन्दा है केड़े केड़े महोल तो हुन्दा है सारी गल्दा पता लग जान्दा है एह हुन पेद किमें पता लग जान्दा है तमाम नाड़ियां दी गिंती वेदिक ग्रंथा मिच मोजूद है, एक एक नाड़ि दी एहमियत की है, इस तरह दा ग्यान भी मोजूद है, मगर नाम देव जी दा फुर्मान है कि नसा मिच निरा खून गर्दिश नहीं करदा, अमरित भी गर्दिश करदा है पगत नाम देव जी कहिंदे ने, दस बेरागन मोह बसकीनी पंचों का मिटनाओ, सत्तर दोए परे अमरित सर्विख का विख को मार कड़ाओ इना खून पावन हो गया है, इस खून जो उच्छाल अंदा है, ओदे नाल जगत विच करांती हो जान दी है एक खून किते डुल जाए, ओथे शहिदी स्थान तीर्थ बान जान दा है मा पुर्शा दे खून अंदर इतनी पवितरता हुन दी है, किसे ने डोल दिता है, ओथे ओ तीर्थ बनेगा, जो सदियां तक मनुख नुपावन करदा रहेगा और परमात्मा नाल जुडन दी प्रेरना करदा रहेगा जेड़ा बन्दा परमात्मा दा नाम जाप सुनदा है ते चापदा है, ओ तंदी गहराई विच चात मार के जड़ियां, तंदीयां, ब्रीकियां ने उन्ना दा पता कार लेंदा है, या उन्नुपता चाल जानदा है अग्ये गुर्णानक देव जी केंदेने, सुनिये सास्त्र सिम्रत वेद, नानक पगता सदा विगा, सुनिये दूख पाप का नास नाम जो परमातमा दा है उदे सुनननाल छे सास्तरां 27 सिमर्तियां ते चार वेदां ते सिद्धां दा ग्यान हो जानदा है ए सास्तर सिमर्तियां ए चार वेद जो भी आया है अपना जो भी अध्यातम आया है जिनने भी पगत लोग ने ए परमातमा तो ही आया है ते जेडा बंदा परमात्मा नहीं जोड़ जन्दा है उन्नू फिर क्योंकि ए सारा ग्यान उन्नू आटोमेटिकली सारा सास्त्रां सिमर्तियां जो विद्दा जो लिख्या हो है ए ग्यान उन्नू इप्राप्तो जन्दा है अग्ये गुर्णानक दीव जी कहिंदेने नानक पगता सदा विगा सुनिये दूख पाप का नास पाव है इस जीवनू पापां करके दुख मिल दे हन नाम सुननते सिमर्ण करनाल जीव दे सारे पाप नास हो जान दे हन फिर ओ सदा अनंद विच रहिंदा है ते ए सी जी अपनी नोमी पोडी दी व्याख्या ते ए उरी पोडी एमे है सुनिये इशर बर्मा इंद, सुनिये मूख सलाहन मन्द, सुनिये जोग जुगत तन पेद, सुनिये सास्थर सिम्रत वेद, नानक पगता सदा विगा सुनिये दूख पाप का नास वाई गुर जी का खालसा ते वाई गुर जी की फते